तो यहाँ पर गणित के मुख्य कौशल, उसमें भाग एक है गणित पढ़ाने का एक क्रम। तो इसके बारे में देखें कि क्या क्रम गणित के बारे में दिया गया है और इसमें जो भी प्रश्नोत्तरी प्रयोग की गई है, इसमें सोलह जो छोटे छोटे भाग हैं उनमें से उन सोलह को हम लोग इसमें सॉल्व करेंगे। तो देखते हैं सबसे पहला प्रश्न कौन सा आता है। तो ये स्वाभाविक है, यदि कक्षा एक, एक तीन से लेकर के पाँच तक का बच्चा है और उससे बड़े छोटे की अगर हम बात करें और यदि उसे भिन्न की अवधारणा को हमने अभी तक समझाया नहीं है तो उससे यदि पूछेंगे एक बटे चार क्या है, एक बटे पाँच क्या है, जबकि भले ही आप भिन्न पढ़ा चुके हों फिर भी बच्चा जो उत्तर देगा वो आपको एक बटे पाँच उत्तर देगा और जब एक बटे पाँच उत्तर देगा तो वहाँ से आप ये समझेंगे कि आखिर ऐसा क्या रीज़न है जिससे कि बच्चा ये गलत उत्तर दे रहा है। आखिर कक्षा में इतने ऐसे सवाल करवाने के बावजूद बच्चों को ये समझ में क्यों नहीं आ रहा था कि आखिर एक बटा चार बड़ा है या एक बटा पाँच। ऐसा इसलिए क्योंकि जो भिन्न हैं उनकी अवधारणा है को बताया, लेकिन उनको ज़्यादातर उनको अनुभव नहीं कराया, इसलिए शायद उनको समझ में नहीं आया, क्योंकि बच्चे अनुभव मांगते हैं और गणित अनुभव माँगता है। जितना ज़्यादा आप उन्हें अनुभव करवाएंगे बच्चे उतना अच्छे से सीख पाएंगे। तो जब आप इस प्रकार से सॉल्व करवाएंगे, बोर्ड पर करवाएंगे, कॉपी पर करवाएंगे, उनके इतने ज़्यादा उनकी जो फंडामेंटली माइंड में बनेगा वो इतना ज़्यादा नहीं बनने वाला है। लेकिन उन्हें जब आप चित्रों के माध्यम से, वस्तुओं के माध्यम से दिखाएंगे तो ज़्यादा अच्छे से वो समझ पाएंगे। इसलिए आवश्यक है कि उनकी मानसिकता को चेंज करें और उन्हें अच्छे से उसे व्यक्त करने का समय दें। तो क्या बच्चों के हर जवाब को सही मान लिया जाए कि वो जो बताते हैं वो सही बताते हैं? एक ऐसा नहीं है, क्योंकि जैसे आधा है तो आधा कितना है वो आप वस्तुओं के माध्यम से उन्हें दिखाएं, तब वो समझ पाएंगे कि आधा आखिर है क्या। जैसे यहाँ पर आप चित्रों के माध्यम से देख पा रहे होंगे इस प्रकार से। उसी प्रकार से जो अमेरिकी वैज्ञानिक हैं उन्होंने एक सी आर ए पढ़ाने का जो क्रम है वो दिया। वो क्यों दिया? इसीलिए दिया कि बच्चों को किस प्रकार से और ज़्यादा अच्छा बनाया जाए और जिससे कि बच्चे ज़्यादा से ज़्यादा अच्छा समझ सकें। जैसे कि ये जो पॉइंट्स हैं, इस पढ़ाने का क्रम चीज़ों का इस्तेमाल करके सीखना, चित्रों से सीखना, अमूर्त चिन्हों से सीखना, और उसके बाद में ये तीन जो पॉइंट्स हैं इनके माध्यम से यदि आप सी आर ए जो है उसे सिखाते हैं बच्चों को तो ज़्यादा अच्छा उनके ठोस और यानी कि अमूर्त जो अवधारणा है वो बनती है। तो इस क्रम में हर शब्द का अर्थ होगा, तो क्या अर्थ होगा उसी आधार पर आप उन्हें बच्चों को बता सकते हैं, सिखा सकते हैं। तो आपकी स्क्रीन पर तीन चित्र दिखाई जा रहे हैं, उनके सामने उस सही उत्तर का नाम ड्रैग करके लाएं। तो निरूपण किस में किया गया है, मूर्त किस में किया गया है, एब्स्ट्रैक्ट किस में किया गया है, तो इसको हमें सबमिट करना है। तो यहाँ से आपको इन्हें क्या करना है, ड्रैग करके लगाना है जो खाली स्थान दिए गए, नीचे निरूपण, मूर्त और अमूर्त के बारे में दिया गया है। उसके बाद में आपको सबमिट करना है। तो सबसे पहले यहाँ से जब तक आपको जानकारी नहीं है कि निरूपण क्या है, कंक्रीट यानी कि मूर्त क्या है, अमूर्त क्या है, तब तक आप नहीं लगा सकते। तो मैं सिंपल भाषा में बता दूँ यहाँ से कि निरूपण का जो सबसे पहले देखते हैं मूर्त की बात। जब बच्चे वस्तुओं के साथ खेलते हैं, वस्तुओं से कुछ का अपना जो है पढ़ाई करते हैं वस्तुओं के द्वारा, तब वो अपना तर्क करते हैं, तो वो होता है मूर्त। तो पहले में मूर्त दिया गया नहीं, वस्तुएं दी गई हैं, तो इसे हम खिसका करके यहाँ पर लगाएंगे। और उसके बाद में बात है निरूपण की। निरूपण पर का मतलब होता है रिप्रेजेंटेशन, यानी कि चित्रों के माध्यम से।
मूर्त स्तर या कौन आपकी स्क्रीन पर तीन चित्र दिखाए जा रहे हैं।
तो इन्हें क्या करना पड़ेगा, चित्रों के माध्यम से का मतलब दूसरा वाला इसका सही होगा। और अमूर्त की बात होती है जो केवल बोर्ड पे आपने लिख दिया सिर्फ संख्याओं को, और जो आपका अमूर्त के अंतर्गत आए।
उनके सामने सही स्तर का नाम ड्रैग करके लगाएं।
तो इसको हम जब सरकाएंगे तो ये आपका मूर्त बनेगा, और इसके बाद में ये आपका निरूपण बनेगा, और ये आपका बनेगा एब्स्ट्रैक्ट यानी अमूर्त। अब इसको हम सबमिट कर देंगे।
जैसा कि सीआरए नाम से जाहिर है कि ये सीखने की तीन स्तर की प्रक्रिया है, जिसमें बच्चे मूर्त चीजों से फिर चित्रों।
तो इस प्रकार से आप इन्हें कर सकते हैं। तो इस पूरे भाग एक में और अन्य कोई ऐसा प्रश्न नहीं है। इसमें दो प्रश्न है, हाँ नहीं वाला जो एक बटा चार एक बटा पाँच था, उसमें ज़्यादातर बच्चे एक बटे पाँच बताते हैं, आपके अनुसार एक बटे चार भी बता सकते हैं, कोई उसमें आंसर या गलत या सही की बात नहीं है। और उसके बाद में इसमें आपको ड्रैग करना इसी प्रकार से आना होगा। तो उम्मीद करता हूँ ये भाग आपको समझ आया। आप करते हैं भाग दो की बात। भाग यानी कि भाग एक में तीन पॉइंट्स को सी आर ए जो गणित पढ़ाने का क्रम है, जो अमेरिकी वैज्ञानिकों की जो पुस्तकें हैं उसके माध्यम से ये हमने सीखा। इसमें जो महत्वपूर्ण चीज़ है सी आर ए एक है, आखिर है क्या? तो इसका जो फुल फॉर्म है वो है कॉन्क्रीट, रिप्रेजेंटेशनल और उसके बाद में एब्स्ट्रैक्ट। अब इसका एक एक का हिंदी में देख लेते हैं। कॉन्क्रीट यानी कि मूर्त चीज़ों पर काम करते हुए अवधारणा को समझना और अनुभव करना। उसके बाद में रिप्रेजेंटेशनल यानी कि चित्रों के जरिए समझ बनाना और उसे दर्शा पाना। उसके बाद में है एब्स्ट्रैक्ट यानी गणितीय भाषा का इस्तेमाल करते हुए अपनी समझ को अमूर्त चिन्हों की मदद से जाहिर कर पाना। तो ये सी आर ए है। उसके बाद में सी आर ए पढ़ने का क्रम भाषा, क्रिया और विचार तीनों का मेल है। सी आर ए पढ़ने का क्रम ठोस अनुभव, चित्र और प्रतीकों का इस्तेमाल जैसा दिखने वाला एक सीधा क्रम या लाइनियर प्रोसेस नहीं है, बल्कि हर स्तर पिछले या अगले स्तरों के साथ चलता रह सकता है। तो इससे ये पिछले भाग में हमने सीखा। अब इस भाग में देखते हैं यानी कि भाग दो में कौन-कौन सी प्रश्नोत्तरी को प्रयोग किया गया है। तो यहाँ पर ये सवाल दिया गया है और सवाल में लिखा है कि अखबार की सबसे पहली सीट के ऊपर पन्ने की संख्या एक और दो और सबसे नीचे वाली पन्ने की संख्या इकतीस और बत्तीस है। अब अगर अखबार की वह सीट उठाई जाए जिस पर पच्चीस संख्या लिखी है तो इस सीट की बाकी पन्नों का कौन सा, कौन कौन सी संख्या लिखी होगी। ये जो सीट है वो बत्तीस पन्नों की है। तो आप ये सोच लें, उसके बाद में अगला बटन पर क्लिक करें। तो यहाँ पर जो एक दो लिखा हुआ है, एक दो वाली सीट के दूसरी साइड के जो पेज है उस पर इकतीस और बत्तीस है। तो अब यहाँ से समझ सकते हैं आप, जब पहले और दूसरा पेज वाली जो सीट है उस पर इकतीस बत्तीस है, तो तीसरा और चौथी वाली पे क्या लिखा होगा, तो तीसरा और चौथी वाली पे आपका उनतीस और तीस लिखा होगा। और पांचवी और छठवीं वाली पे क्या लिखा होगा, उसमें सत्ताईस और अट्ठाईस लिखा होगा। और सातवीं और आठवीं वाली सीट पर क्या लिखा होगा, पच्चीस और छब्बीस।
तो अब आप समझ गए होंगे। अब चलते अगला बटन पर क्लिक करते हैं।
उम्मीद है आपको ये सवाल करने में मजा आया होगा। जानते हैं, मेरी पत्नी सरिता ने इस सवाल के लिए असल में आठ कागजों को मोड़कर और उन पर संख्या लिख कर देखा।
तो यहाँ से आप इस प्रकार से भी सॉल्व कर सकते हैं। यहाँ से आप देख पा रहे हो किस प्रकार से अच्छे से सोल्यूशन को बताया गया है। क्या है, एक दो इकतीस बत्तीस, तो पच्चीस छब्बीस में कौन सा पेज आएगा? तो इकतीस माइनस पच्चीस किया तो यहाँ पर कितना आया छः। उसी प्रकार से बत्तीस माइनस छब्बीस किया तो कितना आया छः, और प्लस एक और प्लस दो वहाँ पर कर दिया तो यहाँ से क्लियर हो गया। ये हम लोगों ने क्या किया था, यहाँ से जनरली अपने तरीके से किया था, यहाँ पर गणितीय तरीके से किया गया है। तो ये क्या आ गया, सात और आठ। तो यहाँ पर ये प्रश्न एक किया गया है और इसमें लिखा है अगर इस समस्या के लिए मैं अपने पहले ही सही तरीका सिखा देता और उसका अभ्यास ऐसे ही और सवालों से करवाता तो इसका आपकी समझ पर क्या प्रभाव पड़ता। इसमें चार विकल्प दिए, तीन विकल्प दिए गए हैं। समस्या को हल करने का एक ही सही तरीका सीख पाते, समस्या का विश्लेषण करने, समस्या सुलझाने का खुद का तरीका सोचने, उस तरीके को आजमाने और सोचे समझे सही तरीके नतीजे पर पहुंचने का मौका मिल पाता, साथियों के साथ चर्चा और वाद विवाद करते हुए साझा समाधान ढूंढने का अवसर मिल पाता। तो इसका क्या सही उत्तर हो सकता है? तो यहाँ से जो प्रश्न दिया गया है और उसके उत्तर तीन दिए गए हैं, उनमें से जो हम पाएंगे तो पहला उत्तर इसका सही होना चाहिए, क्योंकि यदि सीधे उत्तर मिल जाता तो हम समस्या का केवल एक ही हल जान पाते, हम आपस में चर्चा नहीं करते, हम इसमें तर्क नहीं लगाते, विश्लेषण नहीं करते, वाद विवाद नहीं करते। तो जब वाद विवाद नहीं करते तो अन्य समाधान नहीं मिलता। तो इसमें हम क्लिक करते हैं पहले पर और पहले करने के बाद में सबमिट करते हैं।
यहाँ पहला विकल्प सही है। अगर मैं पहले ही आप
तो यहाँ पर जो प्रश्न शामिल किया गया है एक और इसमें लिखा हुआ है आपके अनुसार समस्या समाधान तरीके से पढ़ाने से क्या फ़ायदा होगा। इसमें चार विकल्प दिए गए हैं। पहला विकल्प है बच्चे समस्याओं से बेहतर जुड़ाव बना पाएंगे, बच्चे सवालों को सुलझाने के अपने खुद के तरीके सोच पाएंगे, बच्चे गणित में शामिल प्रक्रियाओं व अवधारणाओं की समझ बना पाएंगे। और उसके बाद में चौथा विकल्प है बच्चों को सवाल को हल करने के लिए अलग-अलग तरीके समझने का मौका मिलेगा। तो मेरे ख्याल से ये इसमें जो सही उत्तर होना चाहिए। तो यहाँ पे हमें लगता है कि ये चारों विकल्प सही होंगे, इन पर आप क्लिक करिएगा, उसके बाद में सबमिट करिएगा।
सभी विकल्प सही हैं। समस्या सम...
तो यहाँ पर एक और प्रश्न प्रयोग किया गया है नौ नंबर पर, जो छोटे-छोटे भाग हैं उनमें आपको क्या लगता है कि कौन सी समस्या को हल करते समय बच्चे अलग-अलग तरीकों का इस्तेमाल कर पाएंगे। पहले में आपको सीधा सवाल दिया गया है उसको, और दूसरा दिया गया है हमें इक्कीस और अठारह को जोड़ना है, हम इन्हें कैसे जोड़ सकते हैं, अपना हल लिखें। तो इसमें किसमें बच्चे ज़्यादा अच्छे से अपना तरीके इस्तेमाल कर पाएंगे। तो यहाँ से हमें लगता है कि दूसरी जो समस्या है उससे ज़्यादा बच्चे सीख पाएंगे, तो इसे क्लिक करके हम सबमिट करते हैं।
दूसरा विकल्प सही है।
तो यहाँ पर एक और प्रश्न लिखा हुआ है और ये प्रश्न में जो लिखा है उसको देखते हैं। समस्या कैसी हो, कोई भी समस्या है वो कैसी हो, इसके कुछ आधार या खास बातें दी गई हैं। जो खास बातें एक अच्छी समस्या में होनी चाहिए, क्लिक करके उन्हें चुनें और सबमिट करें। तो देखते हैं पहली समस्या क्या दी गई है। पहली समस्या है कि समस्या का स्तर बच्चों की मौजूदा समझ के हिसाब से होनी चाहिए। दूसरी है समस्या बच्चों की बिल्कुल आसान होनी चाहिए ताकि उन्हें ज़्यादा सोचना ना पड़े। तीसरा है समस्या में बच्चे जो गणित सीखने वाले हैं वे मुख्य आकर्षक होने चाहिए, ना कि बाकी बातें। समस्या में बच्चों को खुद के जवाब ढूंढने और उनके लिए तर्क देने का अवसर मौजूद होना चाहिए। नेक्स्ट है समस्या जिसमें बच्चों को सिर्फ मानक विधि का इस्तेमाल कर जवाब निकालना हो। और लास्ट है समस्या बच्चों के संदर्भ से जुड़ी हुई और अर्थपूर्ण होनी चाहिए। तो इनमें से कौन-कौन से विकल्प सही हो सकते हैं उनको हम क्लिक करते हैं। तो यहाँ से हमें लगता है पहला, तीसरा, चौथा और छठवां, ये इसके सही विकल्प होने चाहिए, क्योंकि जो हमने गलत विकल्प किए हैं उनको हम आप अपना जो सही इसका क्यों मैंने गलत किया, समस्या बच्चों के लिए बिल्कुल आसान, तो बिल्कुल आसान होना भी नहीं चाहिए क्योंकि बच्चों को थोड़ा तर्क उसमें करना चाहिए, बात बात करना चाहिए, चर्चा पर चर्चा करनी चाहिए। और अगला जो हमने गलत किया है समस्या जिसमें बच्चों को सिर्फ मानक विधि का इस्तेमाल कर, केवल मानक विधि से कुछ नहीं होने वाला है, बच्चों को अपनी विधियाँ, अपना दिमाग, अपने तरीके जरूर लगाने चाहिए। तो मेरे हिसाब से ये विकल्प सही होने चाहिए। अब देखते हैं सबमिट करके।
दोस्तों, पहला, तीसरा, चौथा और आखिरी विकल्प सही है।